Hello students, Edu Villa Point channel में आपका स्वागत है और आज हम करने जा रहे हैं Worksheet नंबर 54। ये Worksheet Class 10 सामाजिक विज्ञान भूगोल की worksheet है, जिसमें कि हम लोग भारत के राजनीतिक रेखा मानचित्र पर भारत के मुख्य पत्तन और अंतर्राष्ट्रीय हवाई पत्तन को आज देखेंगे। लेकिन इससे पहले कुछ इंपॉर्टेंट नोटिस है, उसको आप सुन लीजिए कि अब से हमारे चैनल पर आपके जितने भी वीडियो हैं सारे वीडियो एक दिन पहले अपलोड हो जाया करेंगे। आप उन वीडियो को एक दिन पहले ही इस चैनल Edu Villa Point पर देख सकते हैं। और आप में से अगर किसी ने सब, सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कर लेंगे ताकि सारे वीडियो के नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ जो पहला मानचित्र हमें देखना है वह है भारतीय रेखा, राजनीतिक रेखा मानचित्र पर भारतीय मुख्य पत्तन को। तो मुख्य पत्तन उस जगह को कहा जाता है जो समुद्र के किनारे होते हैं और यहाँ पानी के जो जहाज़ होते हैं, जैसे मान लीजिए ये भारत का तटवर्ती इलाका है और तटवर्ती इलाका जो कि समुद्र के किनारे यह यहाँ से शुरू होता है और बंगाल में यहाँ तक समाप्त होता है। तो भारत में इस जगह से, मतलब यहाँ कांडला है, गुजरात का कांडला है, यहाँ से ये सारे समुद्र के तटीय इलाके हैं और इन तटीय इलाकों पर व्यापार के बहुत बड़े-बड़े केंद्र हैं। यहाँ से पानी के जहाज़ों पर सामान लोड होते हैं और अनलोड भी होते हैं। तो इन्हीं जगहों पर मुख्य पत्तन भारत के बने हुए हैं। वैसे तो भारत में बहुत सारे पत्तन हैं, लेकिन जो बड़े-बड़े पत्तन हैं जहाँ पानी के जहाज़ लगते हैं, उन पत्तनों पर हम आपके worksheet में जो जगह दिए गए हैं उन जगहों को दिखाने का प्रयास करेंगे। तो सबसे पहले आप देख लीजिए कि आपके worksheet में कांडला, मुंबई, मार्मागांव और न्यू मंगलोर को जानना है। तो और कोच्चि, ये जो ये जो चार क्षेत्र है, ये चार क्षेत्र आप देख रहे हैं, कांडला, मुंबई, मार्मागांव, न्यू मंगलोर और कोच्चि, ये पश्चिमी हिस्से में पड़ते हैं। पश्चिमी हिस्से कहने का मतलब ये हुआ कि भारत के आप मैप को देखे होंगे तो भारत का जो ये मैप है इस तरह का, तो ये भारत का पूर्वी भाग हो गया और यह भारत का पश्चिमी भाग हो गया। तो ये कांडला, मुंबई, मार्मागांव, न्यू मंगलोर, ये सभी भारत के पश्चिमी भाग पर पड़ते हैं। तो इनको हम भारतीय मैप पर देखते हैं। पहले मंगलोर तक देखेंगे, फिर भारत के पूर्वी भाग में पड़ने वाले इन सभी कोची, तूतीकोरिन, चेन्नई, विशाखापट्टनम, पारादीप और हल्दिया को, जो कि यहाँ से स्टार्ट होता है कोची, सॉरी हाँ कोची इधर है, यहाँ से तूतीकोरिन, फिर से चेन्नई, विशाखापट्टनम, पारादीप और फिर बंगाल में हल्दिया। तो ये पूर्वी क्षेत्र हो गया बंगाल की खाड़ी में। ये सारे यहाँ से लेकर यहाँ तक बंगाल की खाड़ी में है और यहाँ से लेकर यहाँ तक मतलब कि न्यू मंगलोर, कोची से न्यू मंगलोर और कांडला, ये सब जो है ये अरब सागर में है। तो इनको हम लोग अलग-अलग से मैप पर देख लेते हैं।
यह है आपकी भारत की मानचि भारत का मानचित्र और इसमें हम सबसे पहले देखेंगे यहाँ पर ये गुजरात का कांडला बंदरगाह है। आप इसको कांडला बंदरगाह बोल सकते हैं, ये गुजरात का कांडला बंदरगाह है। और उसके बाद मुंबई, तो मुंबई तो आप जानते ही हैं कि मुंबई यहाँ समुद्र के किनारे है। यह है मुंबई बंदरगाह। और मुंबई के बाद फिर आपका आ जाता है मारमा गोवा। मारमा गोवा गोवा में है और ये हो गया मारमा गोवा, मारमा गोवा। आप देख रहे हैं कि ये सभी भारत के पश्चिमी हिस्से में है, अरब सागर में है। मारमा गोवा के बाद न्यू मंगलूर, न्यू मंगलूर भी आप देख सकते हैं यह कर्नाटक के तटीय भाग पर है, तो न्यू मंगलूर यहाँ है, न्यू मंगलोर, मंगलूर। यह ये सभी भारत के पश्चिमी तट के मुख्य पत्तन हैं। और इसके बाद कोच्चि, कोच्चि बहुत बड़ा व्यापार का केंद्र है दक्षिण भारत का और यह केरल में पड़ता है। तो ये हो गए पश्चिम तटीय आपके worksheet के अनुसार पश्चिम तटीय। और यह अरब सागर है, आप जान रहे हैं इसको, अरब सागर भारत के पश्चिम में अरब सागर है और भारत के पूरब में ये वाला भाग बंगाल की खाड़ी है। तो पश्चिम का हमने देख लिया कांडला, मुंबई, मारमा गोवा, न्यू मंगलूर और कोचिन। अब हम पूर्वी भाग की चर्चा करेंगे कि पूर्वी भाग में कौन-कौन से हैं। तो आप देख लीजिए पूर्वी भाग में यहाँ से स्टार्ट होता है तूतीकोरिन, यहाँ पर है तूतीकोरिन बंदरगाह, ये तमिलनाडु में है। आप इसको तूतीकोरिन और तूतीकोरिन के बाद चेन्नई है, जिसको हम लोग प्राचीन मद्रास के नाम से जानते हैं। तो ये चेन्नई बंदरगाह है। और ये देखिए ये सारे के सारे अब कहाँ आएंगे तो बंगाल की खाड़ी में और भारत के पूर्वी भाग में ये पड़ते हैं चेन्नई, चेन्नई बंदरगाह। और चेन्नई बंदरगाह के बाद विशाखापट्टनम, आप यहाँ आ जाइए, विशाखापट्टनम भी आंध्र प्रदेश में पड़ता है और यह इस जगह पर पड़ेगा विशाखापट्टनम, विशाखापट्टनम, ओके। और विशाखापट्टनम के बाद पारादीप, यह जो उड़ीसा वाला जो भाग है यह पारादीप हो गया, पारादीप हो गया ये। और फिर आप बंगाल में आ जाइए तो ये बंगाल में आपका हल्दिया बंदरगाह हो गया, जो कि पश्चिम बंगाल कोलकाता में पड़ता है। तो इस तरह से आपने भारत के पश्चिम तटीय और पूर्वी तटीय मुख्य पत्तनों के बारे में जान लिया। आप अगर इसको दो पार्ट में कर दे तो बहुत अच्छे ढंग से आप समझ जाएंगे और आपने समझ भी लिया होगा। नेक्स्ट देखते हैं अब भारत के अंतर्राष्ट्रीय हवाई पत्तन के बारे में जानना है। तो अंतर्राष्ट्रीय हवाई पत्तन में आप जानिए अमृतसर को जानना है, दिल्ली, मुंबई और चेन्नई के बारे में जानना है। तो यहाँ भी देख लीजिए, यहाँ भी हम दो तरह से बांट सकते हैं। ये भारत के पश्चिमी क्षेत्र में पड़ेंगे और फिर चेन्नई, कोलकाता और हैदराबाद यह पूर्वी क्षेत्र में पड़ेंगे। तो यहाँ आप देख लीजिए अमृतसर, ये अमृतसर पंजाब में पड़ता है। तो ये हो गया आपका अमृतसर हवाई पत्तन अमृतसर। और अमृतसर के बाद फिर हमें दिल्ली का इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई पत्तन देखना है। तो आप दिल्ली के बारे में तो जानते ही हैं कि ये है हमारी दिल्ली और यहाँ है इंदिरा गांधी, इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई पत्तन दिल्ली में। ओके, ये हो गया दिल्ली में इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई पत्तन। उसके बाद हमें जानना है मुंबई छत्रपति शिवाजी महाराज हवाई पत्तन। तो मुंबई की स्थिति आप जानते हैं, मुंबई है यहाँ पर और ये है मुंबई जहाँ पर कि छत्रपति शिवाजी हवाई पत्तन है, अंतर्राष्ट्रीय हवाई पत्तन मुंबई में। और उसके बाद नेक्स्ट है मुंबई के बाद चेन्नई। चेन्नई में मीनाम्बकम हवाई पत्तन है। तो चेन्नई की स्थिति आप जानते हैं, चेन्नई है यहाँ और ये है चेन्नई और यहाँ पर मीनाम्बकम अंतर्राष्ट्रीय हवाई पत्तन है। चेन्नई के बाद फिर आप चले आइए कोलकाता और हैदराबाद। तो पहले आप हैदराबाद देख लीजिए, उसके बाद कोलकाता चलेंगे। तो चेन्नई के बाद पड़ता है यहाँ पर हैदराबाद और ये हैदराबाद में अंतर्राष्ट्रीय हवाई पत्तन है। और फिर यहाँ कोलकाता आ जाइए, कोलकाता में हवाई पत्तन है कोलकाता और हैदराबाद, यहाँ चेन्नई, मुंबई और फिर ऊपर दिल्ली और अमृतसर तो आपने देखा ही है। तो बच्चों ये थी हमारी मानचित्र की जानकारी और मानचित्र पर हमने आज मुख्य पत्तन और मुख्य अंतर्राष्ट्रीय हवाई पत्तन को देखा। और मैंने आपको बताया ही है कि आपके सारे worksheet अब एक दिन पहले ही अपलोड हो जाया करेंगे, आप लोग इस चैनल पर देख लेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट worksheet में। Thank you.